इनेलो नेता अभय सिंह चौटाला अपनी भाभी विधायक नैना चौटाला से आज आमने सामने होंगे। जी हां, नैना चौटाला जिन्होंने दुष्यंत का समर्थन करते हुए कहीं ना कहीं जननायक जनता पार्टी के समर्थन में उतर आए थे, उन्हें लेकर अब विधानसभा में आज सुनवाई होगी। गौरतलब है कि जननायक जनता पार्टी के गठन के बाद चार विधायक जेजेपी के समर्थन में आ गए थे, जिसमें विधायक नैना चौटाला, विधायक अनूप धानक, विधायक राजदीप फोगाट, विधायक पृथ्वी सिंह नंबरदार। इन चारों के जेजेपी के समर्थन में आने से और जननायक जनता पार्टी के विभिन्न कार्यक्रमों में शिरकत करने के बाद अब नैना चौटाला के देवर विधायक अभय सिंह चौटाला ने विधानसभा अध्यक्ष के सामने एक अपील की थी और उन्होंने कहा था कि वैसे तो ये चारों इनेलो के विधायक हैं, लेकिन जननायक जनता पार्टी के कार्यक्रमों में जाते हैं और उनका समर्थन करते हैं, जिस कारण वह पार्टी की विरोधी गतिविधियों में शामिल हो रहे हैं। इसलिए दल बदल कानून के तहत चारों विधायकों की सदस्यता को रद्द किया जाए। अब इस मामले में विधानसभा अध्यक्ष द्वारा सुनवाई शुरू कर दी गई है। आज इन चारों विधायकों की सदस्यता रद्द करने की अपील पर विधानसभा अध्यक्ष द्वारा सुनवाई की जाएगी, जिसमें विधायक अभय सिंह चौटाला, नैना चौटाला, अनूप धानक, राजदीप फोगाट व पृथ्वी सिंह नंबरदार सभी चंडीगढ़ में आमने सामने होंगे और सदस्यता रद्द करने को लेकर आपसी बहस होगी। ऐसे में कयास लगाया जा रहा है कि अगर विधानसभा अध्यक्ष के सामने अभय सिंह चौटाला अपने पुख्ता सबूत रख पाते हैं तो इन चारों विधायकों की सदस्यता जा सकती है। इसके साथ ही पिछले दिनों नैना सिंह चौटाला और अनूप धानक, राजदीप फोगाट व पृथ्वी सिंह नंबरदार की एक बैठक हुई थी और उन्होंने एक बहुमत के तौर पर विधायक अभय सिंह चौटाला को विधायक दल के नेता पद से हटा दिया था और राजदीप फोगाट को इनेलो विधायक दल का नेता चुना था। इसके साथ ही अनूप धानक को उपनेता चुना गया था। ये फैसला भी अब तक पेंडिंग है, जिसे लेकर अनूप धानक द्वारा गत दिनों एक पत्र विधानसभा अध्यक्ष को लिखा गया था और मांग की गई थी कि इनेलो विधायक दल का नेता अब राजदीप फोगाट को माना जाए। इस पर भी अभी फैसला होना बाकी है। अब मंगलवार को दल बदल कानून के तहत चारों विधायकों की सदस्यता को लेकर अभय सिंह चौटाला दी द्वारा दी गई अपील के ऊपर सुनवाई होनी है। देखना यह है कि आखिरकार इसमें कौन जीतता है और कौन हारता है। लेकिन एक बात तय है कि एक बार फिर अभय सिंह चौटाला अपनी भाभी विधायक नैना चौटाला के सामने होंगे और दोनों में बहस होगी। इसमें देखने वाली बात यह है कि आखिरकार देवर की जीत होती है या भाभी की जीत होती है।